सो हे फ्रेंड्स सब सभी का स्वागत है फ्री फायर के एक और फ्रेश न्यू वीडियो में। और आज की वीडियो में हम लोग करेंगे बहुत सारे फ्री फायर के अपकमिंग अपडेट्स एंड इवेंट्स के बारे में बात, और साथ ही साथ मैं आप लोगों की तरफ से निकल के आने वाले काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आंसर करने वाला हूँ, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि गेम रिलेटेड है। और हाँ गाइस, अभी मैंने बहुत सारी चीजें प्लान करी थी आप लोगों के लिए, बट यार बीच में इतना ज्यादा मैं मेंटली डिस्टर्ब हो गया कि यार यहाँ पे मैं सभी की सभी चीजें कर नहीं पा रहा हूँ। बट यार जो भी चीजें प्लान करी वो टाइम के साथ आएंगी, बस उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि ई स्पोर्ट्स की तीन वीडियोस प्लान करके जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो भी आएंगे आने वाले टाइम पे। एंड काफी सारे इंपॉर्टेंट कंटेंट आने वाला है, काफी सारा फन कंटेंट भी आने वाला है। तो यार रुको थोड़ा सा यार, मैं थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब चल रहा हूँ, इसी की वजह से वीडियोस भी नहीं डाल पा रहा हूँ। बाकी अभी थोड़ा तबियत ठीक हो चुकी है, बट अभी भी थोड़ी सी कफ रह गई है और गले में दर्द है। बाकी क्या ही यार मैं अपने बारे में आप लोगों को बताने लग गया। बट हाँ गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर जरूर लाइक करना, क्योंकि यार आपके एक एक लाइक से मुझे एक एक मोटिवेशन मिलता है। और हाँ, आज की वीडियो हम लोग सिंपली स्टार्ट करते हैं हमारे इंट्रो के बाद।
हो जाओ सारे इकट्ठे, प्रजा मेरी देख लेगी। शर्म की बात है पूरी फौज हिला दी एक नहीं।
तो यार इंट्रो के बाद आप सभी का दोबारा स्वागत है। तो सबसे पहले मैं आंसर करना चाहूंगा आप लोगों की तरफ से निकल के आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। तो यार पिछले एक डेढ़ महीने से एक क्वेश्चन जो हम सभी के सभी लोग लगातार राइज कर रहे हैं वो है क्रोनो के रिगार्डिंग कि भाई क्रोनो गेम को इंबैलेंस कर रहा है, इसकी एबिलिटीज बहुत ज्यादा ओवर पावर है। साथ ही साथ जिसके पास क्रोनो होता है वो गेम के अंदर कहीं ना कहीं अपर हैंड रखता है। और अगर हम लोग बात करें यार शील्ड के अंदर से बाहर की साइड गोली चलाना, ये तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा खतरनाक चीज हो जाती है। एंड अगर हम लोग बात करें तो यार क्रोनो के अंदर काफी सारे चेंजेस हम लोग चाहते हैं, पर यार इतनी ज्यादा डिमांड होने के बावजूद भी क्रोनो की एबिलिटीज में गरेना फ्री फायर ने चेंजेस नहीं करे थे। बट जैसे कि आपको पता होगा, मैंने पिछली कुछ वीडियोस के अंदर आपको बताया था कि गरेना फ्री फायर आने वाले टाइम में क्रोनो की एबिलिटीज के अंदर चेंजेस करेगी। तो finally Garena Free Fire Brazil की तरफ से एक ट्वीट नजर आया जिसके अंदर उन्होंने बोला कि वो कम्युनिटी की तरफ से लगातार क्रोनो के रिगार्डिंग फीडबैक को देख रहे हैं एंड वो लगातार डेवलपर टीम से इसका फीडबैक भी शेयर कर रहे हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में आप लोगों को बहुत ही जल्दी गुड न्यूज देखने को मिले। तो एक बहुत बढ़िया बात होगी क्रोनो के रिगार्डिंग कि यार जिन प्लेयर्स के पास क्रोनो नहीं था फाइनली उन लोगों को रिलीफ मिलेगा। पर अभी तक ये क्लियर नहीं हुआ है कि किस तरह के चेंजेस आप लोगों को देखने को मिलेंगे, क्या चेंजेस होने वाले हैं उसकी स्किल्स के अंदर, क्या उसकी एबिलिटीज के अंदर चेंजेस होने वाले हैं, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। और सीधी सीधी बात मैं आपको बताना चाहूंगा, जो लोग भी अभी तक प्लान कर रहे थे क्रोनो के लेने का, तो भाई कुछ टाइम तक रुक जाओ, कुछ टाइम तक इस चीज को होल्ड रखो, क्योंकि भैया यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आप क्रोनो ले लो और क्रोनो की एबिलिटीज एकदम बेकार कर दी जाए। इसलिए कहूंगा जो लोग क्रोनो लेने की सोच रहे हैं वो थोड़ा सा होल्ड पे रखो एंड यहाँ पे अभी क्रोनो मत परचेज करो, क्योंकि गरेना फ्री फायर हो सकता है आने वाले टाइम में इसकी एबिलिटीज के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस करे। पर गाइस इसका मतलब ये नहीं कि मैंने आज वीडियो के अंदर बोल दिया और आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर ही क्रोनो की एबिलिटीज के अंदर चेंजेस आ जाएंगे। इसके अंदर थोड़ा सा टाइम लग सकता है, हो सकता है नेक्स्ट पैच अपडेट के अंदर ही चेंजेस आए। बट यार गाइस जो भी आएगा सबके बेनिफिट में आएगा, सबके हित में आएगा, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, डेवलपर्स को भी पहले एनालाइज करना पड़ेगा, फिर उसके बाद चेंजेस करने पड़ेंगे कि भैया प्लेयर्स का क्या फीडबैक रह रहा है क्रोनो के रिगार्डिंग। बट गाइस आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर से जरूर बताना कि आपको ये न्यूज सुन के कैसा लगा, कैसा नहीं लगा, क्या आप लोग हैप्पी हो या नहीं हो, कितने ज्यादा हैप्पी हो, ये भी मुझे कमेंट करके जरूर जरूर बताना। और हाँ, जिन लोगों को वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करना। तो अभी हम लोग चलते हैं वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ़ को। तो गाइस जिन लोगों ने भी मेरी लास्ट वीडियो देखी होगी, उनको पता होगा मैंने लास्ट वीडियो में एक ई स्पोर्ट्स के रिगार्डिंग और गेमिंग के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी। बट आज के वीडियो में मेरे पास एक इंटरनेशनल ई स्पोर्ट्स न्यूज़ है। जैसे कि आपको पता होगा अभी recently Brazilian e sports player Nobru ने कोरिंथियन से हट करके एक अपना नया लाइनअप बनाया था, जिसका नेम था फ्लुक्स और इसमें पूरी तरीके से मदद करी थी उनकी यहाँ पे कॉरिल ने एंड यहाँ पे दोनों के दोनों फाउंडर्स हैं। पर इस बार मुद्दा थोड़ा अलग है क्योंकि बात होने वाली है डीजे आलोक की। डीजे आलोक ने फाइनली अपना फ़र्स्ट लाइनअप निकाल दिया फ्री फायर के अंदर, जिसका नेम होने वाला है फ्यूगो और यहाँ पे ये खेलने वाला है फ्री फायर ब्राजीलियन लीग को और इसके मैचेस आपको शायद कल या परसों देखने को मिल चुके होंगे जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे। बट अभी इसके मैच होने वाला है दो घंटे बाद जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और गाइस यहाँ पे हो सकता है कि ये खाली र्यूमर हो, क्योंकि अभी तक डीजे आलोक ने अपने किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे फ्यूगो के रिगार्डिंग ना ही कोई पोस्ट किया है, ना ही कोई स्टोरी डाली है। तो हो सकता है कि खाली एक र्यूमर हो, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्प्रेड आउट हो रहा है। देखने वाली बात है कब तक हमें ये चीज़ क्लियर देखने को मिलती है। अब आप लोग मुझे ये चीज़ ज़रूर बताना कि आप लोगों को क्या ई स्पोर्ट्स रिगार्डिंग ऐसी छोटी मोटी न्यूज़ भी हमारी अपडेट वीडियोस के अंदर सुननी है, नहीं सुननी है। क्योंकि गाइस मेरा एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट था, अगर आप लोगों की तरफ़ से सपोर्ट आएगा तो आने वाले टाइम पे मैं ई स्पोर्ट्स की और भी न्यूज़ कवर करूँगा। इसी के साथ साथ गाइस मैं बात करना चाहूँगा हमारे अपकमिंग न्यू Incubator के बारे में, जिसका नेम होने वाला है अंडरवर्ल्ड सोल्जर्स एंड यहाँ पर देखने वाली बात है इसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन होने वाली है तो मैं एक एक करके आपको क्वेश्चन दिखा भी देता हूँ एंड साथ ही साथ इनका रिव्यू भी कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा सबसे चीपेस्ट बंडल के बारे में, जिसकी सबसे कम कॉस्ट होने वाली है, वो होने वाला है हमारा ग्रीन वाला बंडल। तो इसके ऊपर बना हुआ है नंबर फाइव एंड हर एक बंडल के ऊपर कुछ ना कुछ नंबर प्रिंटेड है। बात करना चाहूँगा इस पूरे पूरे बंडल के बारे में तो यार कुछ खास बंडल नहीं है, सबसे ज़्यादा चीपेस्ट बंडल और सबसे ज़्यादा खराब बंडल भी है, क्योंकि इसके अंदर आपको कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिल रही है। बस इस बंडल में आपको खाली फेस ही फेस देखने को मिलेगा, जो कि सबसे ज़्यादा यूनिक है, जो कि एकदम डार्क है और एकदम ग्रीन देखने को मिल रहा है कलर, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट आ रहा है। फीमेल का बंडल भी सेम ऐसा ही है। बट गाइस अगर मैं बात करूँ तो यार ओवरऑल फेस के अलावा मुझे बंडल बिल्कुल पसंद नहीं आया, क्योंकि कोई एनिमेशन ही नहीं है, एकदम सादा सादा सा बंडल है। इससे बढ़िया तो बंडल परचेज ही ना करो तो वही ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद चलना चाहूँगा हमारे सेकंड बंडल की तरफ़, जो कि होने वाला है ब्लू वाला बंडल, जिसके ऊपर नंबर टू प्रिंटेड है। इस पे माइनर सी एनिमेशन के हैंड्स के ऊपर, और अगर हम लोग बात करें तो हैंड्स के अलावा भैया मुझे कुछ खास नहीं लगा। बंडल के अंदर वही फेस काफ़ी ज़्यादा यूनिक है, ब्लू कलर का काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है, बट यार थोड़ा और ज़्यादा बेहतर बन सकता था, क्योंकि इसका जो ओवरऑल टेक्सचर है वो भी कुछ खास नहीं है, खाली नंबर टू प्रिंटेड है और फेस इसमें जो है वो खास चीज़ है। बाकी ना ही मुझे इसका स्कार्फ पसंद आया, ना ही मुझे इसकी बॉडी पसंद आई। बाकी आप लोग गाइस बताना आपको कैसा लगा कैसा नहीं लगा। ग्लेशियर इसका नेम होने वाला है, जो उससे पहले वाला ग्रीन वाला बंडल था उसका नेम होने वाला है स्पिरिचुअल। एंड इसके साथ साथ चलते हैं हमारे थर्ड बंडल की तरफ़। तो थर्ड वाला बंडल होने वाला है हमारा पर्पल या फिर आप कह सकते हो थोड़ा पिंक कलर का। एंड इस बंडल का नेम होने वाला है हमारे यहाँ पे शैडो वे, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इसका ओवरऑल कलर ही पर्पल और थोड़ा पिंक दे दिया, जिसकी वजह से इसका नेम भी दे देता शैडो वे। बट बात करना चाहूँगा इस बंडल के बारे में तो यार ओवरऑल काफ़ी अच्छा बंडल दिखने में लग रहा है। एंड मुझे पर्सनली बताऊँ तो ये बंडल काफ़ी ज़्यादा वर्थ ही लग रहा है। एंड अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पे कलर्स काफ़ी अच्छे यूज़ किए गए हैं, बट यार देखो ओवरऑल टेक्सचर एक ही है, ओवरऑल डिज़ाइनिंग एक ही है, और यहाँ पे थोड़ा एनिमेशन अच्छा है। बट यार एनिमेशन को देख के मुझे एक चीज़ याद आ रही है, जो हमारा आर्टिक ब्लू बंडल था उसका जो बेट वाला पार्ट है, जिसका मिडिल पार्ट है, वो काफ़ी हद तक इंस्पायर लग रहा है मुझे उसी से, क्योंकि यार देखो यहाँ पे जो बीच में वो जो नियॉन इफ़ेक्ट आ रहा है ना, उससे मुझे हर हमेशा आर्टिक ब्लू बंडल वाला फील आता है। बट यार वही बात है कि यार देखो सब चीज़ें हमें कंक्लूड करनी पड़ेगी और बंडल यार देखो पूरा Incubator मुझे कुछ खास तो लग नहीं रहा है। बट यार देखो आप लोगों के अपनी चॉइस हो सकती है, मेरी एक अलग चॉइस है। बट आप लोग ज़ोर से और बताना कि आपको कैसा लग रहा है, कैसा नहीं लग रहा है। मेरे हिसाब से तो ज़्यादा वर्थ ही नहीं है, खाली फेस और जो मिड बॉडी है वो ठीक ठाक है इस वाले बंडल की। बट इससे वाले पहले वाले बंडल्स की कुछ खास तो नहीं थी। बट यार अभी मैं चलना चाहूँगा सबसे ज़्यादा रेयर बंडल की तरफ़, जिसकी होने वाली सबसे ज़्यादा कॉस्ट और यहाँ पे ये बंडल आप लोगों की स्क्रीन के सामने जो कि होने वाला है हमारा यहाँ पे वाल्केनो बंडल एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये कुछ इस टाइप का होने वाला है, जिसके अंदर एनिमेशन काफ़ी अच्छी है और ये बंडल असल में वर्थ रखता है। पर्सनली बताऊँ तो मुझे काफ़ी ज्यादा डेंजरस लगा और ये बंडल है भाई जिसके लिए पैसा लगा सकते हैं। वैसे तो भैया आपको पता है सबसे ज़्यादा रेयर बंडल है तो भैया पैसा तो लगाना बनेगा बट यार देखो इसके अंदर ना इसको जो उसका फेस ना उसमें भी आग वाला इफ़ेक्ट है। एंड साथ ही साथ हम लोग बात करें तो उसका मिड बॉडी भी बहुत ज़्यादा डेंजरस है क्योंकि उसमें फ्लेम जल रही है। एंड पिछले वाले में तो भैया एकदम यहाँ पे शेडो निकल रही थी बट इसमें फ्लेम जल रही है। तो मिड बॉडी और इसका फेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा और पैंट्स तो वैसे ही आपको पता ही है क्या ही कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे पैंट्स की तरफ़ को। बूट्स के ऊपर भी आग जल रही है तो काफ़ी अच्छा बंडल होने वाला है ये वाला। ओवरऑल अगर मैं Incubator को कंक्लूड करूँ तो यार देखो गाइस यहाँ पे पैसा लगाने लायक Incubator नहीं है। अगर आप थोड़ा पैसा बचा सकते हो किसी और बंडल की तरफ़ तो यार Incubator की तरफ़ मत जाओ। बट अगर आपको कलेक्शन का शौक है, अगर आपको चीज़ें जोड़ने का शौक है तो भैया आप लोग जा सकते हो बेफिक्री से। बट फिर भी मेरे लास्ट में यही ओपिनियन रहेगा कि भैया थोड़ा पैसा बच सकता है तो बचा लो, क्योंकि बंडल उतना ज़्यादा वर्थ ही नहीं है। तो गाइस अभी मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पे और स्क्रिम्स के बारे में। तो यार आप में से कई सारे प्लेयर्स ई स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड रहते हैं एंड यहाँ पे ई स्पोर्ट्स के मैचेस खेलना चाहते हैं बट टाइम पे उनको मौका नहीं मिल पाता। तो गाइस यहाँ पर आपको जैसे कि पता है कि गेम डॉट टीवी पे कई सारे टूर्नामेंट चलते रहते हैं एंड हर में से कुछ ना कुछ स्क्रिम्स चलती रहती है। उन्हीं स्क्रिम्स में से एक स्क्रीम होती है ट्वेंटी थाउज़ेंड रुपीज़ की, जो कि होने वाली है और स्क्रिम्स और इसका पासवर्ड आप लोगों की स्क्रीन के सामने है। तो गाइस आपको करना क्या है, पासवर्ड लेना है, डिस्क्रिप्शन के लिंक पे क्लिक करना है। इसके बाद आप जाओगे गेम डॉट टीवी पे एंड गेम डॉट टीवी पे जाने के बाद आप लोगों को हमारा गिल्ड ज्वाइन करना है एंड then आपको और स्क्रिम्स का पासवर्ड डाल के अपनी टीम को फॉर्म कर लेना है। एंड यहाँ पे डेली स्क्रिम्स होती रहते हैं, डेली टूर्नामेंट्स होते रहते हैं भैया, बहुत सारा टूर्नामेंट प्राइस पुल होता रहता है। तो गाइस आप लोग गेम डॉट टीवी ज्वाइन कर सकते हो एंड डाउनलोड कर सकते हो एंड ज्वाइन कर सकते हो हमारे गिल्ड को गेम डॉट टीवी पे। एंड इसके अलावा एक और एक्टिविटी चल रही है जिसके अंदर आपको जस्ट छोटी छोटी वीडियोस बनानी है एंड वीडियोस बनाने के बाद आप पाँच हज़ार रुपए तक जीत सकते हो अपनी वीडियो के ऊपर। तो गाइस उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा आने वाली वीडियोस के अंदर। बट गाइस अभी आप लोगों को यहाँ पे और स्क्रीन के अंदर अगर रजिस्टर करना था तो पासवर्ड आपकी स्क्रीन पे है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके फटाक से ज्वाइन कर लो। तो गाइस इसी के साथ साथ मैं बात करना चाहूँगा हमारे अपकमिंग कुछ इवेंट्स के बारे में। तो जैसे कि आपको पता है कि हमारे इसी मंथ में होने वाला है हमारे यहाँ पर Cobra Event एंड जिसके अंदर हमारा नया करेक्टर भी निकल के आएगा, जिसके बारे में मैं आने वाली वीडियोस के अंदर बात करूँगा, पूरा उसका रिव्यू दूँगा और ई स्पोर्ट्स में आने वाले उसके इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे। और जैसे ही हमारा ये इवेंट खत्म होगा उसके बाद हमारे मैच के मंथ में हमारा होने वाला अटैक ऑन टाइटन, और अटैक ऑन टाइटन के लिए बेसब्री से मैं इंतज़ार कर रहा हूँ भैया। उसके अंदर आने वाले बहुत सारा मसाला और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ अटैक ऑन टाइटन की। बट बात करते हैं अभी हमारे कोबरा वाले इवेंट की और इसके अंदर की कॉस्ट्यूम की कि क्या क्या कॉस्ट्यूम्स निकल के आने वाली है। तो सबसे पहले तो ये हमारी कोबरा के रेड वाली कॉस्ट्यूम होने वाली है, जो कि आप देख सकते हैं। एंड ये कॉस्ट्यूम बेसिकली हमारी थीम कॉस्ट्यूम होने वाली है बट ये रेड नहीं, इसके अलावा अदर कॉस्ट्यूम्स भी निकल के आएँगी। बट सच बात करूँ तो यार रेड के अंदर जो हेयर्स है, वो सच में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। और इस कॉस्ट्यूम का नेम होने वाला है फ्यूरी मोड और जैसे कि आप इसका लुक देख सकते हो रेड से काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसका मास्क भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, जिसमें हमारा वैनम का फेस देखने को मिल रहा है। एंड इसके साथ साथ जो इसका मिड बॉडी है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। सच में जो Incubator की कॉस्ट्यूम है तो उससे तो लाख गुना अच्छी कॉस्ट्यूम लगी मुझे ये। एंड अगर हम लोग बात करें ओवरऑल लुक भी अच्छा है कलर्स भी अच्छे हैं और अच्छे से डिज़ाइन किया गया है। कलर्स कहीं पे भी ओवर एक्सपोज नहीं हो रहे हैं और साथ ही साथ काफ़ी ज़्यादा बैलेंस बना हुआ है। ओवरऑल अगर हम लोग बात करें, पूरी बॉडी काफ़ी अच्छी देखने में लग रही है। यही अगर हम लोग बात करें तो व्हाइट कलर का काफ़ी ज़्यादा शार्प यूज़ किया गया है। सिलेक्टेड जगहों पर व्हाइट कलर का यूज़ किया गया है। हेयर्स की मैं दोबारा बात करना चाहूँगा व्हाइट हेयर्स काफ़ी ज़्यादा रेयर माने जाते हैं फ्री फायर के अंदर, क्योंकि आप इसको हर एक क्वेश्चन के ऊपर यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो कोबरा के बारे में जब मैंने फ़र्स्ट टाइम सुना था कुछ ऐसा इवेंट आने वाला तो मुझे लगा कुछ ट्रेडिशनल होगा। बट इसकी जो टाइमलाइन रखी गई है वो भी काफ़ी ज़्यादा हाईटेक और मॉडर्न रखी गई है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। मतलब फ्यूचरिस्टिक लुक है। बाकी अपने थॉट्स को आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कितनी ज़्यादा पसंद आ रही है। बट इसके साथ साथ हमारी तीन कॉस्ट्यूम्स और होने वाली है बट थोड़े से कलर चेंज है, थोड़ा सा हमारा न्यून इफ़ेक्ट चेंज है बट ओवरऑल कॉस्ट्यूम सेम होने वाली है। पहली कॉस्ट्यूम होने वाली है पर्पल जो कि वैनम कॉस्ट्यूम होने वाली है। सेकंड कॉस्ट्यूम होने वाली है ब्लू जो कि होने वाली है हमारी storm costume and third costume होने वाली है यहाँ पर हमारी लाइटनिंग तो ये तीनों के तीनों अलग अलग मोड्स है, जैसे venom mode storm mode lightning mode and इसके साथ साथ फ्यूरी मोड जो कि रेड वाला है। तीनों के तीनों कॉस्ट्यूम मैंने आपकी स्क्रीन के सामने रख रखी है, आप तीनों के तीनों देख सकते हो। हेयर्स में मुझे स्पाइक्स पसंद आए, सच में मुझे वैनम वाली कॉस्ट्यूम के अंदर एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा पसंद आई वो है इनके स्पाइक्स बाकी तो स्नेक के एनिमेशन इफेक्ट्स डिज़ाइनिंग सेम ही है, बस कलर चेंज करे गए। बट एक जो चीज़ खास है वो है हेयर्स तो मैं हेयर्स के लिए इस कॉस्ट्यूम की तारीफ़ करना चाहूँगा। बाकी कॉस्ट्यूम्स काफ़ी अच्छी होने वाली है। Incubator से तो लाख गुना अच्छी कॉस्ट्यूम्स है। अगर आप Incubator में इन्वेस्ट करने वाले थे तो I think so आपको इनके बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि ये भी एक अच्छा ऑप्शन होने वाला है। बाकी गाइस मेरी वीडियोस को कोई भी यहाँ तक तो नहीं देखता है बट अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो एक बार कमेंट में हैशटैग चिड़िया उड़ी ज़रूर लिख के आना। इससे मुझे ये तो पता चल जाएगा कि मेरी कितनी ऑडियंस ऐसी है जो कि यहाँ तक वीडियो देखती है। अगर आप मुझे हैशटैग चिड़िया उड़ी से सिग्नल दे दोगे तो हो सकता है आने वाले टाइम में मैं एंड का सेगमेंट थोड़ा सा और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाऊँ, जिससे आप लोगों को एंड तक वीडियो देखने में और ज़्यादा मज़ा आए। गाइस अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो यार ऑफकोर्स सी बात है, आप लाइक ज़रूर से करोगे, क्योंकि यार आपको पता है आपके एक एक लाइक से मुझे एक एक मोटिवेशन मिलता है। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर डाल देना। बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys see you till then bye bye और टाटा।